तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे। तो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का मैं स्वागत करता हूं Chhota Trader यूट्यूब चैनल पे। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे डेली बेसिस पे निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी के एनालिसिस वीडियो के साथ साथ लाइव ट्रेडिंग सेशन भी होते हैं। लाइव ट्रेडिंग सेशन में जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो आज की ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आपका अकाउंट धन में है तो, नहीं है तो नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, धन में आप अपना डीमैट अकाउंट फ्री में ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें फ्री में आपको मिल जाती हैं, लाइक tradingview तो फ्री में मिलता ही है, स्ट्रेटजी बिल्डर भी आप सभी को फ्री में मिलता है। साथ ही साथ डे बाय डे कहीं ना कहीं कोई ना कोई इंप्रूवमेंट Dhan डीमेट में होता रहता है। तो बहुत ही बेहतरीन फीचर लॉन्च किया गया है Dhan डीमेट अकाउंट में, खासकर मोबाइल यूजर्स के लिए। मोबाइल यूजर्स के लिए क्योंकि आप ना मोबाइल में अगर कोई स्टॉक बाई करते हैं या सेल करते हैं या शेयर करते हैं या फिर बाई करने के लिए जाते हैं तो उस पर एनालिसिस करते हैं, सबसे पहले चीज़ है और करनी भी चाहिए। तो आप चार्ट देखते हैं ना, अगर टेक्निकल एनालिसिस करनी है तो चार्ट देखते हैं। तो सबसे पहले मैं किसी किसी चीज़ का चार्ट ओपन कर लेता हूँ। मान चलो मैं वॉच लिस्ट में हूँ और यहाँ पे टाटा पावर का स्टॉक यहाँ पे दिख रहा है मुझे। टाटा पावर में क्लिक किया है मैंने, मुझे टाटा पावर का शेयर बाई करना है। तो मैं सिंपल इसको क्या करूंगा, सबसे पहले तो इसका मैं चार्ट देखूंगा। चार्ट देखने के लिए मुझे यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो मैंने चार्ट देखा, यहाँ पे मैंने क्लिक किया। अब टाटा पावर के साथ साथ मुझे और किसी दूसरे स्टॉक को भी देखना है, या फिर मैं ऑप्शन ट्रेडिंग करता हूँ तो मुझे निफ्टी बैंक या फिर इंडेक्स का कई सारे इंडेक्स पे नज़र बना के रखनी होती है, या फिर इंडेक्स के साथ साथ H D F C bank में नज़र बना के रखनी होती है। जैसे मान के चलो आप बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं तो बैंक निफ्टी या फिर आई सी आई सी पे नज़र आपको बना के रखनी पड़ती है चार्ट पे। तो अब आप अपने फ़ोन में भी एक ही जगह पे चार्ट देख सकते हैं और मैक्सिमम यहाँ पे फ़िलहाल अभी पाँच चार्ट तक आप देख सकते हैं। न्यू टैब, न्यू टैब ऊपर की साइड में आप देख रहे होंगे, एक तरफ टैब ओपन होते हुए जा रही हैं। अगर मान मान के चलो यहाँ पे टाटा पावर है, मुझे रिलायंस का शेयर यहीं पे उसी उसका भी चार्ट देखना है, तो मैं मुझे बैक में नहीं जाना है, मुझे यहाँ पे प्लस में बटन दिख रहा है, प्लस वाले बटन पे सिंपल हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं रिलायंस। रिलायंस जैसे हम सर्च करते हैं हमारे सामने रिलायंस पावर आ गया, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ आ गया। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को हम क्लिक करते हैं। हमने क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वोडाफोन आइडिया का पहले ही यहाँ पे ऐड था, मैं इसको क्रॉस वाले बटन पे क्लिक करके हटा दिया हूँ। अब मेरे सामने टाटा पावर और रिलायंस ये दो चार्ट्स हमारे सामने दिख रहे हैं। अब मैं अगर निफ्टी में ट्रेड करना चाहता हूँ यहाँ पे निफ्टी भी ऐड कर सकता हूँ, या फिर निफ्टी के स्ट्राइक प्राइस, या फिर मान के चलो मुझे हिंडाल्को इंडस्ट्रीज़ भी देखना है, इंट्राडे प्लेयर हूँ मैं, स्टॉक इंट्राडे करता हूँ, तो हिंडाल्को इंडस्ट्रीज़ भी मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। अब इन तीन स्टॉक्स में मुझे जब कभी भी जिस जिस टाइम फ्रेम पे मुझे लगाना होता है मैं यहाँ पे चेंज भी कर सकता हूँ टाइम फ्रेम। मतलब चार्ट्स पे जितनी भी चीज़ें आपको मिलती हैं सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे मिलेंगी। तो ये एक बहुत गजब का फीचर्स है। यहाँ पे पाँच स्टॉक तक या फिर पाँच इंडेक्स तक आप यहाँ इस इस पे नज़र बना सकते हैं। अब आप आपका सेटअप अगर टाटा पावर पे बैठ रहा है, हम टाटा पावर सिंपल एक क्लिक में एक क्लिक में टाटा पावर का चार्ट हमारे सामने ओपन हो गया। एक क्लिक में यहाँ पे हमने क्लिक किया रिलायंस का चार्ट ओपन हो गया और एक ही क्लिक में यहाँ पे हिंडाल्को पे नज़र बना के रख सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। साथ ही साथ चार्ट को देखने के साथ साथ आपको यहाँ पे नीचे दिख रहा होगा बाई और सेल, ये ऑप्शंस भी आपको देखने को मिल रहे होंगे। अगर आपको बाई करना है हिंडाल्को इंडस्ट्रीज, अगर आपको बाई करना है कितने प्राइस पे बाई करना है, तो सिंपल यहाँ पे आपको बाई वाले बटन पे भी क्लिक कर देना है। अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो ट्रेडिंग पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। एमटीएफ में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इसमें, अदरवाइज लॉन्ग टर्म के लिए या फिर शॉर्ट टर्म के लिए रखना चाहते हैं तो इन्वेस्टिंग पे क्लिक करके इससे इंस्टेंट बाई भी कर सकते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि ऑर्डर बाई नहीं होते हैं या फिर सेल नहीं होते हैं। Instant buy and instant sell होता है दोस्तों। अब बहुत ही फास्ट तरीके से Dhan App वर्क करता है। तो अगर आपने अभी भी धन में डीमैट अकाउंट नहीं ओपन किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगी, ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। खैर फिलहाल अभी मार्केट बंद है, अदरवाइज मैं इस पे ट्रायल करके भी दिखा देता। इन केस अगर आप कमेंट करते हैं तो मैं इस पे लाइव ट्रायल भी करके दिखाऊंगा। फिलहाल ट्रेडिंग में मान के चलो करना है तो ट्रेडिंग में लिमिट पे लगाना है, लिमिट पे लगा सकते हैं, ट्रिगर लगाना है ट्रिगर लगा सकते हैं, या फिर मार्केट पे बाय करना है तो जिस भी रेट में चल रहा होगा, जितनी क्वांटिटी जितने ऑर्डर्स लगाना चाहते हैं यहाँ से क्वांटिटी इंक्रीज कर सकते हैं। मार्केट ऑर्डर से आप लिमिट ऑर्डर पे जा सकते हैं। आप मतलब अपने हिसाब से बाई कर सकते हैं और इंस्टेंट बाई पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, मतलब ऑर्डर बाई हो जाएगा, आपके पोर्टफोलियो में चला जाएगा। फिलहाल मैंने बैक कर दिया। इसी प्रकार से मान के चलो रिलायंस पे अगर हम नज़र बना के रखते हैं, मुझे रिलायंस में सेटअप बन रहा है, रिलायंस में हम बाई और सेल कर सकते हैं। टाटा पावर में बाई सेल कर सकते हैं। इसी तरह से हम कोई भी और दूसरा भी ऐड कर सकते हैं। मान चलो निफ्टी फिफ्टी हमने ऐड कर लिया, निफ्टी फिफ्टी ऐड कर लिया, मान के चलो हमारा व्यू है निफ्टी फिफ्टी ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा, मुझे इन तीन जो स्टॉक्स हैं इन पे नज़र हम बना के रख रहे हैं तो निफ्टी ऊपर जाएगी नीचे जाएगी। जिस हिसाब से मुझे कैसे क्या करना है ये चीज़ आप सभी को तो पता ही चल गया होगा। काफ़ी कुछ बाई सेल करने के लिए मैंने और भी ट्यूटोरियल्स यहाँ पे दिए हुए हैं, आप प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है धन ट्यूटोरियल की, तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशनल वीडियोज़ हैं, एजुकेशनल वीडियोज़ हैं, जाके देख सकते हैं। अदरवाइज़ दोस्तों ये फीचर आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब आप अपने मोबाइल में भी चार्ट टैब के थ्रू ओपन कर सकते हैं, एक स्क्रीन पे तीन चार पाँच टैब तक ओपन कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल फ्री प्रोवाइड कराई जाती हैं। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने बताया, लिंक मिल जाएगी आपको सबसे ऊपर Dhan demat account open link की, उस लिंक पे क्लिक करके फ्री में अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट करेंगे धन पे और ट्यूटोरियल्स मैं ला, ला दूंगा और नियमित रूप से लाता भी रहता हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, take care, bye bye, all of you.